Hi everyone, welcome back to a new video. और इस वीडियो में हम बात करेंगे आर्मेनिया जॉब वैकेंसी के बारे में। तो अभी मैं वैसे मैंने एक व्लॉग अपलोड किया था शादी का, तो अगर आपने वो देखा है तो अच्छी बात, नहीं देखा है तो अब आ जाते हैं अपने जो मेन चैनल का मोटो है, चैनल पे जो मेन कंटेंट है उस पर। तो यहाँ पर जो मैं आपको जॉब वैकेंसी बताऊँगा इसमें पूरी डिटेल रहेगी, आप पूरी वीडियो देखना ताकि आपको पता चल सके कि कैसे आपको अप्लाई करना है, कौन सी एजेंसी है जहाँ से आपको अप्लाई करना है और यहाँ पर कौन-कौन सी कंडीशंस है, आ, क्या आपको यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है, ये सारी चीज़ें आपको इसी वीडियो में पता चलेंगी। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको इन फ्यूचर भी इस तरह की अपडेट्स मिलती रहें, खासकर वो लोग जो कि इस तरह की जॉब्स देख रहे हैं या जो जॉब्स सर्च कर रहे हैं, visa सर्च कर रहे हैं बाहर की कंट्रीज़ का, यूरोपियन कंट्रीज़ हों या गल्फ़ कंट्रीज़। तो गल्फ़ कंट्रीज़ के लिए अगर आपको अपडेट चाहिए तो उसके लिए आपको मेरा जो टेलीग्राम चैनल है वो ज्वाइन करना होगा। वहाँ पर आपको जो है गल्फ़ की जो भी पोस्ट आती हैं वो वहाँ पर पोस्ट कर दी जाएंगी, क्योंकि यहाँ पर मैं ज़्यादातर यूरोपियन कंट्रीज़ ही कवर करता हूँ। अगर आप लोग चाहते हो कि मैं गल्फ़ कंट्रीज़ भी कवर करूँ तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बता सकते हैं, ठीक है। तो चलो अब बात कर लेते हैं इस जॉब वैकेंसी के बारे में। आर्मेनिया में है, आर्मेनिया एक यूरोपियन कंट्री है, ठीक है। यहाँ पर जो पोस्ट है वो है टाइल फैक्ट्री वर्कर्स की। तो इसमें आप ई सी आर हो, ई सी एन आर हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता है, आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। आपके पास जो भी पासपोर्ट है आप अप्लाई कर सकते हो। Visa टाइप है जो इसका वो है calling visa, within three days आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। और इसमें जो सैलरी है सिक्स हंड्रेड डॉलर, डॉलर में मैं आपको सैलरी बता रही हूँ, बता रहा हूँ सॉरी, आप इसे कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो सिक्स हंड्रेड बेसिक सैलरी है, ये बेसिक सैलरी मिल रही, मिलेगी जो आपको वो है सिक्स हंड्रेड डॉलर। और जो टाइमिंग रहेगी आपकी आ, काम करने की वो रहेगी एट आवर्स, ठीक है, आठ घंटे की आपकी ड्यूटी रहेगी। और फूड एकोमोडेशन आपको कंपनी की तरफ से मिल रहा है, यानी कि जो आपको सैलरी मिलेगी वो पूरी की पूरी सेव रहेगी यहाँ पर, ठीक है। तो आप, क्योंकि इसमें आपको रहना खाना दोनों चीज़ मिल रही है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। बाकी इसमें जनरल लेबर भी चाहिए, ठीक है, जनरल लेबर ही चाहिए। तो अगर आप वेल क्वालिफाइड हो तब भी आप अप्लाई कर सकते हो, अगर आप क्वालिफाइड नहीं भी हो और आपके पास ई सी आर पासपोर्ट है तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो work permit है ये एक साल का रहेगा, ठीक है, एक साल का work permit है। TRC and social card will be provided within month, तो आपको टीआरसी दी जाएगी वो भी एक महीने में, और जो सोशल कार्ड होता है वो भी आपको एक महीने के अंदर अंदर आपको मिल जाएगा। बेनिफिट्स करें की बात करें तो यहाँ से आप शेंगेन कंट्रीज़ का अपना जो है दरवाज़ा खोल सकते हो यहाँ पर जाकर, ठीक है। With Arme Armenia TRC person can visit to Georgia, Belarus, even apply for Schengen visa easily. यानी कि अगर आप जो आर्मेनिया का टीआरसी है, टेम्पररी रेजिडेंस कार्ड, ये ले लेते हो तो आप पहले तो दो कंट्री जॉर्जिया और बेलारूस इनमें आराम से घूम सकते हो, और जब आपको यहाँ की टीआरसी मिल मिल जाती है तो आप शेंगेन visa जो है यहाँ से इजीली अप्लाई कर सकते हो। ये यहाँ का फ़ायदा रहेगा आप लोगों के लिए। कॉस्टिंग इसकी काफ़ी कम है, ये आप पूछ लेना एजेंट से, ठीक है। एजेंसी जो है उसका जो नंबर है वो मैं मेंशन कर दूँगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हो। उसके अलावा यहाँ पर जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं केवल 40 हैं, तो जब भी आप वीडियो देखो जल्दी से अप्लाई कर लेना ताकि आप इसका बेनिफिट उठा सको। अब आर्मेनिया की ही बात कर रहे हैं हम, तो आर्मेनिया का विजिट visa भी आपको मिल रहा है जो कि काफ़ी चीप प्राइस में मिलेगा आपको। इसमें फुल टूरिज्म भी टूर है, ठीक है, तो आप वो भी अप्लाई कर सकते हो अगर आप विजिट करना चाहते हो आर्मेनिया में, ठीक है। उसके अलावा लिथुआनिया का है जो कि एक शेंगेन होगा विजिट visa, ठीक है, वो भी मिलेगा आपको। बेलारूस का है, सर्बिया का है, अल्बानिया का है, अजरबैजान का है, दुबई का है ओपन work permit, ठीक है, दुबई के ओपन work permit अवेलेबल है, आप इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हो। और मलेशिया का भी ओपन work permit अवेलेबल है, तो आप इनके लिए भी अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। जो विजिट visa होगा with one TRC in single month, जो कि मतलब आपको विद इन अ मंथ आपको टीआरसी मिल जाएगी लिथुआनिया का जो है, ठीक है। उसमें बाकी जो ये विजिट visa की रिक्वायरमेंट है वो भी बता देता हूँ आपको। इसमें आपको अपना पासपोर्ट भेजना होता है, स्कैन फ़ोटो भेजनी होती है, आईटीआर यानी कि इनकम टैक्स रिटर्न अगर आप भरते हो तो आप ये भी भेजना होगा। बाकी bank statement with official seal around four lakh, ठीक है, तो ये आपको भेजनी होगी। और सैलरी स्लिप इफ़ एम्प्लॉयड, अगर आप काम करते हो तो आपकी सैलरी स्लिप जाएगी। Business information if possesses any business, यानी कि अगर आप कोई बिजनेस करते हो तो बिजनेस की इंफॉर्मेशन आपको देनी होगी। बाकी इस जॉब के लिए आपको जो डॉक्यूमेंट्स सेंड करने होंगे वो है, आप देखो पहले तो आपको एजेंसी को कांटेक्ट करना है, उनसे सर्विस चार्जेस पूछ लेने हैं। अगर आपको लगता है कि आप अफोर्ड कर सकते हो तो ही आपको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए आपको जो डॉक्यूमेंट्स भेजने हैं वो भी बता देता हूँ। अपडेटेड आपका resume, passport size photograph, scan passport, ठीक है, और आपका वैक्सीनेशन का certificate, experience certificate, qualification certificate, ये सारी चीज़ें आपको एक पीडीएफ में करके भेजनी होंगी, ठीक है, एजेंट को, जिसका कि मैं नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देने वाला हूँ, तो आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। आप उसको व्हाट्सएप कर सकते हो, कॉल कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा अगर आप कॉल करते हो, कॉल रिसीव नहीं होती है आपकी, इनकेस कई बार होता है कि कोई बिज़ी होता है या कुछ मीटिंग्स होती हैं, तो आप क्या कर सकते हो, व्हाट्सएप कर सकते हो, ठीक है। तो व्हाट्सएप कर लेना। अगर इन केस आपकी कॉल्स रिसीव नहीं होती हैं, व्हाट्सएप नहीं होता है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। आपकी अदर क्वेरीज हैं वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। कौन सी जॉब्स हैं जो आप सर्च कर रहे हो, कौन सा visa है जिनके लिए कि मैं आप लोगों के लिए वीडियोस लेकर आऊँ, वो भी आप नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हो, ठीक है। तो ये है आप लोगों के लिए एक छोटी सी वीडियो। और हाँ, अगर आप लोगों को कुछ प्रॉब्लम होती है, क्वेरी है, वो सारा कुछ आप कमेंट सेक्शन में मेंशन करें। सबसे पहले आपको यहीं रिप्लाई मिलने वाला है। Instagram और Instagram पे आपको फॉलो करना होगा, तभी मैं आपका रिप्लाई करूँगा। उसके अलावा अगर आप अदर सोशल प्लेटफॉर्म पे करते हो मैसेज, तो वहाँ पर चांसेस कम होते हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो है मैं आपके जो क्विक रिप्लाई जो होंगे आपके यहीं होंगे, ठीक है। जो लोग फ्री visa ट्राई कर रहे हैं वो एक बात का ध्यान रखें कि फ्री visa जो है वो काफ़ी लाखों लोग, क्योंकि लाखों लोग बेरोज़गार हैं, लाखों लोग ही चाहते हैं कि हम फ्री में चले जाएं, हमें एक रुपया ना देना पड़े। तो इतना आसान नहीं होता है फ्री visa, क्योंकि कुछ भी पाने के लिए आपको कुछ ना कुछ तो दे करना, दे सॉरी पे करना होता है और उसकी कीमत चुकानी होती है। जो फ्री visa आपने अभी तक देखे हुए होंगे उसमें एक्सपीरियंस मांगा रहता है उन्होंने, तो वो आपका एक्सपीरियंस लेते हैं। यहाँ पर भी जो आपको इन्फॉर्मेशन मिल रही है ये भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, लेकिन इसमें भी आप अपना टाइम दे रहे हो ना, तो टाइम लगता है हर एक चीज़ में। इतना आसान नहीं होता है एजेंट्स के लिए भी, आप लोगों के लिए जो visa लाते हैं वो भी इतना आसान नहीं होता है। तो जो आपको टाइम भी बताया जाता है वो एकदम ऐसा नहीं होता है कि कोई लक्ष्मण रेखा है कि आपको उसी टाइम के उसी टाइम इंटरवल में visa मिल जाएगा। कभी कई बार ये होता है कि आगे पीछे हो जाता है। रीज़न इसका कई बार जो आगे एजेंट होते हैं या आगे जो कंट्री है वहाँ पर जो उनके एडवोकेट्स हैं वो टाइम लगाते हैं, या फिर जो कंपनी है जो हायरिंग कर रही है वो आपका जो है डाटा वेरीफाई करने में टाइम लगाती है। तो आसान नहीं होता है कि इतना जल्दी हो जाए, आपको जल्दी से मिल जाए visa, कई बार ये होता है। और ख़ासकर यूरोपियन कंट्रीज़ में ज़्यादातर जो होता है वो भी बता देता हूँ आपको, ये कोई आपको बताने वाला नहीं है, लेकिन हिट एंड ट्रायल खेलते हैं कई लोग इसमें। ऐसा नहीं है कि आपको हर किसी को visa मिल जाएगा और या हर एजेंसी आपको हर किसी को visa दे देगी, क्योंकि लाखों लोग हैं जो अप्लाई कर रहे हैं, लाखों लोग चाहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है, कुछ को ही मिलता है।
तो इसका रीज़न यही है, ठीक है। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखना। बाकी बी पेशेंट, आप अप्लाई कीजिए और होप कीजिए कि आपका जो है visa जल्दी से जल्दी लग जाए। जो भी एजेंसी आप प्रेफर करते हो आप बात कर सकते हो, ठीक है। मेरे कहने से ही नहीं, आप बात कीजिए, आपका आपको लगता है जेन्युइन है, आप मिलिए, आप चाहो तो जो ऑफिस है वहाँ पर विजिट कीजिए, तभी आपको पता चल सकेगा आपकी आपस में बॉन्डिंग बनेगी आपकी और एजेंट की, जो कि बहुत ज़रूरी है, तभी आप अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then bye bye, take care.